हेडिंग लगाना, अगर समांतर प्लेट संधारित्र किसी परावैद्युत से, अगर समांतर प्लेट संधारित्र किसी परावैद्युत से अंशतः भरा हो तब उसकी धारिता यानी कैपेसिटेंस, जिसको आप सी से दिखाते हो, ठीक है, यहाँ पे हम लोगों का ये एक कैपेसिटर है और आपको अब ये बात पता है कि कैपेसिटर के एक प्लेट पे पॉजिटिव प्लस क्यू चार्ज होता है और दूसरे प्लेट पे उतना ही चार्ज होता है लेकिन वो माइनस में होता है, सही है ना। आगे बढ़े। अब इसके अंदर अगर ऐसा किया गया है, इसके अंदर पार्शियली मतलब अंशतः कुछ हिस्से में कोई एक डाई इलेक्ट्रिक भर दिया गया है, कोई एक परावैद्युत डाल दिया गया है जिसका परावैद्युतांक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है, के है, और इसकी जो थिकनेस है, इसकी जो मोटाई है वो क्या है, टी है। तो अभी जो है सो कि ये बात आप पिछले क्लास से दिखाते आ रहे हो कि दोनों प्लेट के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम किससे दिखाते हैं, डी से। तो पहले पूरा वैक्यूम हुआ करता था, तो अगर हम लोग वहीं से शुरू करें जैसो कि जब पूरा निर्वात था बीच में, मतलब पूरा बीच में खाली था, पूरा निर्वात हो, तो उस टाइम हम लोगों ने सी निकाला था तो क्या आया था याद है आपको, A epsilon naught by D आया था। बी नंबर में जब पूरा क्या हो, परावैद्युत से भरा हो, जब पूरा ही भर दिया जाए, ये थोड़ा सा भी स्पेस नहीं छोड़ा जाए, इसकी थिकनेस टी जो है वो डी के बराबर हो जाए, तो हम लोग क्या करते हैं बताओ, पूरा परावैद्युत से भरा हो।
ये हम लोग कल कर चुके हैं अगर आपको याद हो तो। तो उसका कैपेसिटेंस कितना होता था? ए एप्सिलॉन not के बटा डी, इतना हुआ करता है। अब इसके बाद ये तीसरा कंडीशन आ रहा है तो इसको हम लोग जो है सो कि सी नंबर कर लेते हैं कि इसमें पार्शियली फील्ड है तो इसको हम लोग कैसे करेंगे जो है सो कि तो देखो, यहाँ अगर आप कैपेसिटेंस निकालने जा रहे हो तो कैपेसिटेंस को हमने कैसे डिफाइन किया है बताओ? सी बराबर क्यू बटा वी सी बराबर क्यू बटा वी तो चार्ज उस पर कितना है? क्यू। अब आपको पोटेंशियल अगर फाइंड आउट करना है, पोटेंशियल अगर आप फाइंड आउट कर रहे हो तो ये पोटेंशियल आप कैसे फाइंड आउट करते हो? कोई तरीका है आपके पास? तो पोटेंशियल फाइंड आउट करने का हमारे पास ये तरीका है कि भैया इलेक्ट्रिक फील्ड में हम मल्टीप्लाई किससे कर देते हैं बताओ? ये पोटेंशियल डिफरेंस जो निकालते हैं दोनों प्लेट के बीच का, वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ हम लोग डॉट कर देते हैं डिस्टेंस का। लेकिन सवाल ये है कि पूरे उस स्पेस में इलेक्ट्रिक फील्ड एक जैसा नहीं है, क्योंकि बीच में तो डाइइलेक्ट्रिक आ गया ना कुछ हिस्से में। तो अब ऐसा होगा कि इसके लिए पोटेंशियल डिफरेंस कुछ अलग होगा, इसके लिए कुछ पोटेंशियल डिफरेंस अलग होगा, और ये जो खाली स्पेस है उसके लिए कुछ अलग होगा। एक बात और आपको बता दूं, इस बात से आप हैरान परेशान मत होना। ये जो डाइइलेक्ट्रिक भरा गया है, अगर इसको थोड़ा सा रेंज में भरा गया है तो इसको आप यहाँ रख रहे हो, यहाँ रख दो, इधर सटा कर रख दो, सेम बात है। आपको मेरी बात समझ में आई? जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ध्यान से सुनना, ये दीवार है, ये दीवार है। अब मेरी जो चौड़ाई है वो एक फीट है मान लो, और दोनों दीवार के बीच की जो चौड़ाई है वो दस फीट है, तो मैं एक फीट हूँ तो बाकी नौ फीट होगा। अब मैं यहाँ खड़ा ना करके यहाँ हो जाऊँगा तो ऐसा थोड़ी है कि मैं डेढ़ फीट पकड़ लूँगा, अभी मैं एक फीट ही पकड़ के रहूँगा। तो अभी भी दोनों मेरे को छोड़ के गैप कितना है, नौ फीट ही वैक्यूम है। ये बात आपको समझ में आती है। तो इसके बीच में मेरे को कहीं भी शिफ्ट कर दो, इससे फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये बात आपको समझ में आ गई। तो मुझे क्या करना है कि इसके लिए पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है इसके, और फिर जो खाली स्पेस है तो आप ऐसे इमेजिन कर सकते हो थोड़ा देर के लिए कि एक साइड इसको सटा दो तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ से यहाँ तक टी है, तो बाकी जो बचेगा वो डी माइनस टी हो जाएगा। क्योंकि कई सारे बच्चों का कन्फ्यूजन हो जाता है कि जब बीच में है तो इधर वाला इधर वाला निकाल के हम कैसे जोड़ेंगे, तो फिर वो कई बार इसको एक्स मानने लगते हैं, फिर इसको अलग तरीके से ट्रीट करने लगते हैं। तो आप आसानी के लिए क्या कर सकते हो, एक तरफ सटा दो और डी में से टी घटा दो, बाकी स्पेस मिल जाएगा आपको। कितने लोगों को समझ में आ गया? हाथ उठाइए। ठीक, तो अभी जो है सो कि मुझे यहाँ पे क्या करना है, पोटेंशियल फाइंड आउट करना है। तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो खाली स्पेस है, जो खाली स्पेस है, वो उसमें इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना होगा? तो आंसर है उसमें इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ई नॉट होगा। और उसका फॉर्मूला हमें पता है इस केस में कितना होता है, बताओ। सिग्मा बाई एप्सिलॉन not होता है। दो प्लेट हो, एक पे पॉजिटिव चार्ज हो, एक पे नेगेटिव चार्ज हो तो बी और बीच में वैक्यूम हो तो उस वैक्यूम वाले स्पेस में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इतना ही होता है। यही कल मैं कर भी रहा था और कई दिनों से हम लोग कर भी रहे पिछले क्लास में भी कई बार हो चुका है तो सिग्मा बाई एप्सिलॉन not तो ये उसका इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा। वो डिस्टेंस कितना है जरा बताओगे मुझे? जो खाली है, जिसमें कुछ नहीं भरा आपने, वो डिस्टेंस कितना है बताओ? डी माइनस टी है। सही जा रहा हूँ? ये उसका पोटेंशियल डिफरेंस हुआ। इसके साथ आप ऐड कर लो और कौन सा भाई? तो जिसमें डाइइलेक्ट्रिक भरा आपने। तो डाइइलेक्ट्रिक में आपने भरा है तो उसका इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना होगा? तो वहाँ जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आएगा, ध्यान से सुनना, वहाँ जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आएगा, उसका जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा, जो वैक्यूम में था और जब आपने डाइइलेक्ट्रिक डाला तो उसके लिए उसके से डिवाइड करते हो? कल ही समझाया था मैंने। याद आया? तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पहले जब वैक्यूम होता है तो कितना था बताओ? सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, उसका वैल्यू तो इतना ही था। अगर इसमें मैं के से डिवाइड करता हूँ, जिस डाइइलेक्ट्रिक को डाल रहा हूँ, उसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है तो के यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हुआ अब उस डाइइलेक्ट्रिक वाले स्पेस में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड, और उसका जो डिस्टेंस है वो कितना है? टी है। अरे बोलो है ना, उसका थिकनेस तो टी ही था ना, सही जा रहा हूँ ना, कोई दिक्कत? चलो इनको थोड़ा मल्टीप्लाई करोगे क्या? वी बराबर क्या आ जाएगा बताओ? Sigma into D by epsilon naught. क्या इसको ऐसे ही रहने दिया जाए क्या? एक काम कर लो, रहने दो इसको, ऐसे ही रहने दो। सिग्मा इसमें कॉमन निकाल सकते हो आप, और सिग्मा कॉमन निकाल करके क्या सिग्मा को क्यू बटा ए लिख सकते हो? बोलो हाँ या ना? ये बटा में क्या जाएगा? एप्सिलॉन not. और यहाँ पे इसके साथ आप ऐसा कर लो, ब्रैकेट लगा दो, और ये आपका क्या आ जाएगा बताओ? डी माइनस टी प्लस, मैंने क्या क्या निकाला बताओगे? सिग्मा, सिग्मा निकाला, उसको के क्यू बाई ए लिख दिया। यहाँ से एप्सिलॉन not, यहाँ से एप्सिलॉन not निकाल लिया मैंने, तो यहाँ बचेगा डी माइनस टी बचेगा, यहाँ क्या बचेगा? टी बाई के बचेगा। किसी को समस्या है तो बताओ। हाँ क्या समस्या है बोलिए, आगे बढ़े। तो अब अगर अब देखो तो मुझे क्या निकालना था? सी निकालना था, उसकी धारिता। सी का फॉर्मूला क्या है? क्यू बटा वी. तो चार्ज कितना है? क्यू। और हमने पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड आउट कर लिया, वो ये वाला आया। तो सोच के देखो, अगर ये वाला वैल्यू उठा के यहाँ पुट करोगे तो आएगा क्यू बटा ए एप्सिलॉन not और बटा में ये वाला आएगा। तो आप ध्यान से सोचो, ये जो क्यू यहाँ पे आएगा तो क्यू से क्यू क्या हो जाएगा? कैंसिल। और जो बटा में ए एप्सिलॉन not है ये ऊपर जा सकता है, तो एक काम कर दो, यहाँ पे भेज दो ए इंटू एप्सिलॉन not, चला गया। और ये वाला कहाँ रहेगा? नीचे के ऊपर जाएगा, नीचे ही रहेगा ना। कितना बताओगे?
डी माइनस टी और प्लस टी बाई के। ये बात आपको समझ में आई? यही हो जाएगा उसका जो कैपेसिटेंस है जिसमें पार्शियली फील्ड है। हाँ कुछ गलती हो गया? अच्छा हाँ क्षमा चाहते हैं, यहाँ पर ये क्यू नहीं होगा, सही बोला आपने। वो क्यू क्यू तो कैंसिल हो जाएगा ना। हाँ ऊपर क्यू था और ये बटा में जाएगा तो कैंसिल हो जाएगा, तो ए एप्सिलॉन नॉट बटा ये हो जाएगा D minus T plus T by K. आई बात समझ में? तो ये हम लोगों ने डेरिवेशन क्यों किया, वो पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए। बाकी बात ये हम लोगों का तीसरा वाला रिजल्ट हो गया तीसरे केस में। तो ए नंबर, बी नंबर और इसको आप कर लेना सी नंबर। कल का होमवर्क बताएंगे क्या था बताइए? नहीं बताइएगा आप लोग। ऐसे एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर था ना, और इसके अंदर दो डाइइलेक्ट्रिक भरा गया था और पूरा भर दिया गया था, मतलब थोड़ा ए था थोड़ा बी था और, और फिर एयर भी था, यही ना? ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप कैसे भी रख लीजिए, इधर भी सटा के रख सकते हो। एक का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या था और मोटाई कितनी थी, और दूसरे वाले का कितना था बताओ? इसकी थिकनेस कितनी थी टी टू, और इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या था, यही था ना? और बीच में कुछ स्पेस खाली था कि नहीं था? ये पूरा फिलअप था ये। ऐसा कुछ कह रहे हो, ऐसे था ये। मैं आपको बता दूं उसमें और इसमें कोई अंतर नहीं है, और ये बात मैं कल ही समझा रहा था आपको, ठीक है। खैर कोई बात नहीं है, अगर आप कह रहे हो तो मैं एक काम कर सकता हूँ, है एक तरीका मेरे पास, मैं इसी को पकड़ के यहाँ पे सटा देता हूँ, आप खुश हो जाएंगे। हाँ हाँ हाँ, आपके कहे अनुसार मैंने कर दिया। इधर बताओ प्लस क्यू, इधर माइनस क्यू। हाँ इसको हटाए तो डिस्टेंस का फ़र्क पड़ सकता है। इसके बीच का डिस्टेंस बताओ क्या है, तो ये बताओगे कितना होगा?
बोलो बोलो। D minus T one minus T two ऐसा कुछ होगा? या आप ऐसा लिख सकते हो डी माइनस ब्रैकेट में T one plus T two दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हो। सही है? ठीक। तो अब अगर हम लोग जो है सो कि यहाँ पे इसके कैपेसिटेंस की बात कर रहे हैं तो सी बराबर क्या होता है? क्यू बटा मैंने बोला था आप सबसे पहले किसका एक्सप्रेशन निकालोगे? पोटेंशियल का। तो पोटेंशियल का एक्सप्रेशन निकालने जाओगे तो क्या मिलेगा बताओ? कैसे निकालते हैं? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड मल्टीप्लाई डिस्टेंस। तो चलो, इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की बात करते हैं। कितना आएगा बताओ तो? अच्छा पहले इसकी बात कर लेते हैं जो खाली वाला है। तो वहाँ बताओ क्या होगा? सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट होगा? ठीक है। और उसमें कोई डायइलेक्ट्रिक तो है नहीं। यहाँ पे के वन के टू आएगा, नहीं आएगा। हाँ डिस्टेंस उसका कितना ये मायने रखता है तो उसका डिस्टेंस हो जाएगा D minus T one minus T two. सही जा रहा हूँ? किसी को दिक्कत है तो बोलो। चलो प्लस इसके अंदर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड बताओगे? सिग्मा बाई, बोलो बोलो। Sigma by epsilon naught K one और इसका डिस्टेंस बताओगे? टी वन सही है? और बोलो आगे। Sigma by epsilon naught K two into T two यही होगा क्या? कॉमन क्या निकलेगा बताओ? सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट तो सिग्मा को क्या कर सकते हैं? चलेगा? अब यहाँ पे थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा, क्या बताओ? D minus T one minus T two ये तो नहीं निकाला ना हमने। हमने तो फिर सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट निकाला था। तो यहाँ पे रह जाएगा, प्लस है तो प्लस। और बताओगे क्या निकलेगा? T one by plus T two by K two और कुछ? ठीक है? अब हम लोगों को सी निकालना है तो सी बराबर क्यू बटा वी. आपको पता है क्यू के बटा वी का पूरा एक्सप्रेशन पुट करोगे, क्यू क्यू कट जाएगा। ए एप्सिलॉन नॉट कहाँ चला जाएगा? ऊपर। और बटा में क्या रह जाएगा? ये वाला पूरा एक्सप्रेशन रह जाएगा। तो क्या आएगा बताओ? D minus T one minus T two plus T one by plus T two by, या अगर आप में से कुछ लोग यहाँ माइनस कॉमन लेकर के इसको प्लस में लिखे होंगे तब भी ठीक है। कितने लोगों का आया है? हाथ उठाइए।
लगभग छः सात लोग, ठीक है, बढ़िया। तो ये हो जाएगा इसका कैपेसिटेंस। अब आप मुझे बताओगे कोई भी केस छूटा है क्या? हमने अगर भरना हो तो पूरा खाली रख सकते हो, अगर एक ही डायइलेक्ट्रिक से पूरा भर सकते हो वो भी देख लिया हमने। दो डालना है, दो से पूरा भर लो, तीन से पूरा भर लो, वो भी देख लिया। अगर आप दो तीन से कुछ भर लेते हो फिर भी कुछ स्पेस खाली रहता है उसका ये रहा। हाँ एक चीज मैं कह सकता हूँ, इस तरीके का आप एन अगर भरते हो तो ये जो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला हो जाएगा, अगर आप करना चाहते हो तो ए एप्सिलॉन नॉट अपॉन ये कुछ ऐसा हो जाएगा D minus T one minus T two minus T three minus dot dot dot, ये कहाँ तक चला जाएगा, माइनस टी एन प्लस, आइए सर क्यों वेट कर रहे हैं, plus T one by K one plus T two by K two, और ऐसे करते करते आप क्या लगा सकते हो बताओ। तो इसको आप एक अलग कर सकते हो ब्रैकेट के साथ और यहाँ प्लस लगा के इसको आप अलग कर सकते हो। आई बात समझ में? क्योंकि कई बार क्या होगा, जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे बड़ा बड़ा तो उसमें क्या होगा कि ये एपीजीपी टाइप का बन जाएगा, तो वो आपका डेरिवेशन बड़ा आसान हो जाएगा। तो इसलिए मैं इसको अलग सेपरेट कर देता हूँ, इसको अलग कर देता हूँ। तो T one by K one plus T two by K two plus T three by K three, ये बात आपको समझ में आया? और इस तरीके से आप आगे बढ़ के कहाँ लिख सकते हो, T N by K N. आई बात समझ में? चलो अब इसी से आपको दिखाता हूँ एक चीज। जब हम लोगों ने ये सीखा था कि पूरा फिलअप रहता है, जैसे मान लो हमने इसके अंदर दो डाइइलेक्ट्रिक डाले, लेकिन इन दो डाइइलेक्ट्रिक हम लोग पूरा भर देते, मतलब ये वाला प्लेट यहाँ नहीं होता, यहाँ सटा होता, ऐसा कुछ वाला केस कह रहा हूँ। तो आपको याद है क्या आया था, ए एप्सिलॉन नॉट बटा क्या आया था, T one by K one plus T two by K two आया था। देखो कॉपी पलट के देख लो, यही था ना, ए एप्सिलॉन नॉट बटा T one by K one plus T two by K two आया था। जरा यहाँ पे ध्यान देना, इस एक्सप्रेशन में देखो, अगर वो पूरा भर जाएगा, अगर वो पूरा भर जाएगा तो T one T two T three, दो से भरो, तीन से भरो, चार से भरो, जितना भरो वो सब अगर डी में से घटेंगे तो फाइनली ये जीरो हो जाएगा। सोचो हाँ या ना। और जिस दिन ये जीरो हो गया, जीरो प्लस ये तो फिर यही रह जाएगा। तो देखो वापस फिर से आ गया कि नहीं आ गया, T one by K one plus T two by K two plus T three by K three plus T four by K four, ये कुछ समझ में आया? अरे बोलो हाँ या ना, कोई दिक्कत? मतलब इसमें सब है, इसमें सब है, जितना सारा केस आपने पढ़ा उसको आप इससे कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ये कह रहे हो सर पूरा का पूरा खाली है, पूरा का पूरा वैक्यूम है, पूरा का पूरा खाली है, पूरा का पूरा वैक्यूम है, कुछ भरा ही नहीं आपने, तो भाई भरा ही नहीं तो ऊपर आएगा ए एप्सिलॉन नॉट. समझाता हूं देखो क्या, ए एप्सिलॉन नॉट बाई क्या आया था, डी आया था, समझाता हूँ। कुछ आपने भरा ही नहीं कोई डायलेक्ट्रिक तो ये T one T two T three सब खत्म, सब ज़ीरो तो बचेगा क्या? डी प्लस अगर कुछ भरा ही नहीं तो T one T two T three सब ज़ीरो ज़ीरो बटा सब ज़ीरो बचा क्या सिर्फ़ D A epsilon naught by D बचा, कहानी खत्म। और हम लोगों का जब वो खाली होता था तो ऐसा ही होता था। अरे बोलो हाँ या ना? किसी डायइलेक्ट्रिक से भरते थे, ध्यान सुनना, किसी एक ही डायइलेक्ट्रिक से उसको पूरा भरते थे, किसी एक ही डायइलेक्ट्रिक से पूरा भरते थे तो क्या आता था? A epsilon naught into K by D आता था। चलो ट्राई करो, थोड़ा सा सोचो। जब अगर एक ही डायइलेक्ट्रिक से पूरा का पूरा भर दोगे तो उसका जो थिकनेस होगा, उसका जो थिकनेस होगा, जो उसकी T1 या T2 एक ही से अगर पूरा भरोगे तो D और उसका थिकनेस दोनों क्या हो जाएँगे? बराबर। तो ये क्या हो जाएगा? खत्म। सोचो हाँ या ना? दिमाग पे थोड़ा ज़ोर डालो, ये पूरा क्या हो जाएगा? खत्म। ये जिस दिन पूरा खत्म हो गया, प्लस यहाँ पे आ जाओ। आपने कितना भरा है? एक ही भरा है ना? अगर एक ही भरा है तो दिमाग को जोर डालो, एक ही भरा है तो इसमें का एक ही एक्सप्रेशन कोई रहेगा? तो T1 one by K one T one के जगह पे क्या हो जाएगा? उसका थिकनेस तो पूरा भरा है तो डी के बराबर हो गया तो डी और बटा में उसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के तो डी बाई के के ऊपर चला जाएगा, आ जाएगा A epsilon K by D. तो ये एक्सप्रेशन सबसे इंपॉर्टेंट है। हमको लगता है कि सबसे बड़ा है, सबसे भारी है, इसको छोड़ देते हैं, लेकिन ठीक है ये सबसे बड़ा है, सबसे भारी है, लेकिन ये एक ऐसा फॉर्मूला है जिससे आप सब निकाल सकते हो, बस आपको निकालने आना चाहिए। आया समझ में? कोई दिक्कत? हाँ, कैसा क्वेश्चन दिया हुआ है, कौन से कंडीशन में दिया हुआ है, ये जैसो कि आपको रीड करने आना चाहिए। उसके बाद आसानी से जैसो कि हर कंडीशन वाला, ये नहीं कि हमने चार केस पढ़ लिए, चारों को रटे जा रहे हैं रटे जा रहे हैं। आप एक सही से रटना ही है ना, तो एक सही से रटो, इसको रटो और दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठाओ कि अच्छा ऐसा होगा तो ऐसे सोचेंगे, अलग कंडीशन होगा तो अलग तरीके से सोचेंगे। ठीक है, हर एक हर कंडीशन में बैठ के दस मिनट सोच लो, एक बार सोचने आ गया ना, फिर उसके बाद सारा फॉर्मूला आप खुद ही निकाल सकते हो। रटना है तो एक रटो, क्या दिक्कत है। ठीक है, तो मैं आपसे अगर कहूं, अगर आप मेरे से पूछो कि सर कौन सा फॉर्मूला याद करें, चार आपने बता दिए, तो मैं कहूंगा आप ये वाला याद करिए। इसके लिए एक लाइन लिख लेना, यदि एन परावैद्युत जिनके परावैद्युतांक K one comma K two comma K three comma dot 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 K N हो कॉमा संधारित्र के प्लेटों के बीच स्थित हो तो उसकी धारिता उसकी धारिता इतनी हो जाएगी। और फिर आप फॉर्मूला नोट कर सकते हो। और जब डायग्राम बनाओगे तो जल्दी से ऐसे बना लेना, एक तरफ प्लस, ये बार बार मैं प्लस दिखाता नहीं हूँ, माइनस दिखाता नहीं हूँ, सीधे लिख देता हूँ, इधर प्लस क्यू है, इधर माइनस क्यू है, ठीक है। हाँ, ये रहा टी वन और इसके अंदर जो डाइइलेक्ट्रिक है वो है के वन। ऐसे ही इसमें और भी है, इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के टू और इसका थिकनेस है टी टू। इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के थ्री और इसका थिकनेस है टी थ्री। बस डायग्राम में डॉटेड क्या लगाओगे आप समझ जाना कि तीन है, फॉर्मूला समझ में आएगा कि इसमें और भी है। अब ये जो था ना समांतर प्लेट संधारित्र था, क्या था? समांतर प्लेट संधारित्र था। एक होता है गोलीय संधारित्र, क्या होता है? गोलीय संधारित्र होता है, ठीक है। और इसकी ये कहानी होती है, वहाँ भी जैसे प्लेट एक दूसरे के पैरेलल होता है ना, यहाँ भी एक दूसरे के पैरेलल ही होते हैं। यहाँ पे पैरेलल ना बोल करके ऐसा बोलो, सकेंद्रीय बोलो, क्या बोलेगा? हाँ सकेंद्रीय बोलेंगे हम लोग, जिसका सेंटर क्या हो, एक ही हो। इस गोले का भी गोला समझ रहे हो ना, स्फीयर की बात चल रही है, सर्कल नहीं है, रिंग नहीं है, ये स्फीयर है ये। हाँ बनाते टाइम बोलना पड़ता है ये बात। तो इधर जो है सो कि सेंटर, हालांकि बोलते टाइम स्फीयर बोला जा रहा है तो आप समझ जाना चाहिए क्या बोला जा रहा है। तो यहाँ पे ये स्फीयर है, तो ये एक जैसे वहाँ एक प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज हुआ करता था, वैसे ही इसका जो अंदर वाला सरफेस है इस पे पॉजिटिव चार्ज है, और ये जो इसका अंदर वाला सरफेस होगा इस पे कौन सा चार्ज होगा, एक निगेटिव चार्ज हो जाएगा।
तो जितना जो है सो कि प्लस क्यू चार्ज रहेगा किसके ऊपर? इसके ऊपर। उतना ही माइनस क्यू रहेगा इसके ऊपर। आई बात समझ में? इसके बीच का ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा कुछ इनके बीच, और इसके बीच में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड रहेगा। एनर्जी कहाँ स्टोर होगी? जो इनके बीच में स्पेस होगा। पहला स्फीयर, उसके ऊपर दूसरा स्फीयर, उसके बीच में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा और वहाँ पे एनर्जी स्टोर होगी। आई बात समझ में? जैसे इसके पहले कहाँ हुआ करता था इलेक्ट्रिक फ़ील्ड? इस प्लेट और इस प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड हुआ करता था। तो वैसे ही पहला स्फीयर के सरफेस का बाहर, दूसरे वाले के अंदर, इसके अंदर नहीं होगा, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है? तो ये हम लोगों का जो है सो कि इसके अंदर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आएगा। आप चाहो तो चारों तरफ़ बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, और ऐसे बना सकते हो, ठीक है? रेडियली आउटवर्ड होगा, आप ये बात समझ भी रहे होंगे। तो ये स्फेरिकल कैपेसिटर कहलाता है, क्या कहलाता है? गोलीय संधारित्र, क्या कहलाता है? तो जो अंदर वाला है इसका रेडियस कम है, स्मॉल ए से अलग से दिखा लेते हैं, स्मॉल आर कैपिटल आर भी कर सकते हो, ठीक है? ऐसे ही कर लो, एक काम करते हैं, स्मॉल आर कैपिटल आर ही कर लेते हैं, ज़्यादा उचित रहेगा, आपको दिमाग में रहेगा। जो अंदर वाला है उसका छोटा रेडियस होगा और जो बाहर वाला होगा उसका बड़ा रेडियस होगा, तो इसको कैपिटल आर से दिखा लेते हैं, ठीक है? अब अगर मान लो इस गोलीय संधारित्र की धारिता निकालनी है, क्या करनी है? अच्छा इसमें ना कभी आप देखना वो क्या बोलते हैं डायग्राम वगैरह में ना, तो इसको क्या करके वो ऐसे तार लेकर के एक बाहर वाले गोले को अर्थ कर दिया रहता है ऐसे। ये अर्थिन का सिंबल है, किसका सिंबल है? तो रीज़न ये है कि इसको जो है सो कि आप पॉजिटिवली जब चार्ज करोगे, क्या करोगे? जब पॉजिटिवली चार्ज करोगे तो ये क्या करता है कि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है। जैसे समझा देता हूँ, जैसे मान लो कि अंदर वाला स्फीयर है और इसको इस पे अगर आप पॉजिटिव चार्ज डाल रहे हो, क्या कर रहे हो? तो पॉजिटिव चार्ज डाल रहे हो तो इसके बाहर भी एक स्फीयर है, तो इस ये भी एक कंडक्टर का बना हुआ है, तो इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो क्या होता है कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे फ्री, उसको ये अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करेगा, खींचेगा, तो जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे ये अंदर वाले सरफेस पे आ जाएँगे, ठीक है। अब जैसे ही अंदर वाले सरफेस पे माइनस आएगा तो बाहर वाले सरफेस पे क्या आ जाएगा? प्लस। तो बाहर वाले सरफेस का पोटेंशियल हो जाता है हाई, क्या हो जाता है? हाई। अंदर वाले सरफेस का, तो सोच के देखो, वैसे भी एक चीज़ मैंने आपको पढ़ाया था जब मेटालिक सीट पढ़ाया था, याद करो सही से, अनंत समतल आवेशित चादर के कारण जब इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पढ़ा रहा था तो उसके कारण ये पढ़ाया था, उसका अगर वो चादर है तो ऐसा याद करो, उसकी कुछ थिकनेस थिकनेस ही तो बताया था कि अंदर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना होता है, ज़ीरो, याद आया? और जब पॉजिटिव चार्ज अगर होगा तो पूरा पैसे पॉजिटिव चार्ज होगा।
कुछ याद आ रहा है ये सब? ठीक है, आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तो और अच्छी बात है। हाँ तो ये जो है ना हम लोगों का, वापस आते हैं वापस आते हैं। तो बेसिकली ये क्या करेगा, अगर इसको पॉजिटिव चार्ज अंदर वाले गोले को अगर आप धनावेशित करोगे तो ये क्या करता है, बाहर वाले गोले के सरफेस में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो बाहर वाले सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इधर से इलेक्ट्रॉन भाग के आएगा उधर पॉजिटिवली चार्ज होगा। हालांकि ये चार्ज हो नहीं रहा है, ये आवेशित हो नहीं रहा है, तो आवेशित तो करना है हमको, तो हम क्या करते हैं भाई, इसको अर्थ कर देते हैं, पृथ्वी से जोड़ देते हैं। क्या होगा, अब जैसे ही ये हम लोगों का क्या होता है, बाहर वाला surface positively charge higher potential पे गया। मैंने अर्थ का पोटेंशियल बहुत शुरू में आपको बताया था, क्या होता है, जीरो। हायर पोटेंशियल पे कौन है, ये वाला, ये लोअर पोटेंशियल पे हो गया। तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो किधर से किधर होता है, हायर से लोअर होता है। तो ये जो है सो कि पॉजिटिव चार्ज इधर से इधर जाएगा, इसका क्या मतलब हुआ कि इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाएगा। तो अर्थ से इधर से इधर इलेक्ट्रॉन चल के जाते हैं, इसलिए जो है सो कि ये वाला स्फीयर निगेटिवली चार्ज हो जाता है। ये बात को समझ में आई आपको? नहीं आया? फिर से सुनो, चार्जिंग बाय इंडक्शन पढ़े थे, कोई बात नहीं, नहीं आया तो कोई नहीं, फिर से समझते हैं। बस आप ये ईमानदारी से बताते रहो कि समझ में आया कि नहीं आया, नहीं आया तो कोई बात नहीं, और प्रयास करते हैं। याद करो हम लोगों ने ऐसा कुछ किया था ना कि इस पर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है, इसको कहीं चार्ज करके लेके आ रहे हो, ये न्यूट्रल चीज़ है। लेकिन अगर मान लो ये कंडक्टर है, चालक है, तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को खींच के निगेटिवली चार्ज इधर नहीं कर लेता, ये पॉजिटिव इधर नहीं हो जाता। लेकिन क्या ये चार्ज हो गया? नहीं हुआ ना भाई, क्योंकि इसके अंदर अभी भी तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन सेम ही है, ये हटा के ले जाओगे फिर से मिलके न्यूट्रल है, अभी भी न्यूट्रल है, बाद में भी न्यूट्रल है, जितने भी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स है वो तो बैलेंस है। अरे हाँ ना बोलो, क्या ये चार्ज हो गया? नहीं, तो चार्ज करना पड़ेगा, तो इसलिए हम इसको क्या कर देते हैं, अर्थ। वहां भी अर्थ किए थे अगर याद हो आपको तो। तो हम क्या करते हैं, जैसे ही करते हैं हायर पोटेंशियल पे होता है, ये लोअर पे होता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन चल के जाते हैं, तो वो इस प्लस को खत्म करता है, करता है। अब इस प्लस को जब वो खत्म कर देता है, उसको इसको हटा लेते हो, तो फाइनली जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन गया वो तो एक्सेस था ना, तो अब इस पे क्या बचेगा, निगेटिव चार्ज। ये बात समझ में आया? तो अभी समझ में आया कि नहीं आया? आ गया? तो कई बार क्या होता है कि ये डायग्राम के साथ इंक्लूडेड होता है, कई बार ये इंक्लूडेड नहीं होता है, तो दिया हो नहीं दिया हो, इसको चार्ज करने का ये तरीका ध्यान रखना। आप अगर इसको पॉजिटिव चार्ज दे रहे हो तो बाहर वाले स्फीयर को अर्थ करना पड़ेगा, किसी ना किसी के साथ अर्थ करना पड़ेगा, तभी जाके वो निगेटिवली चार्ज उस पर आएंगे, ठीक है। या जिस बैटरी के थ्रू आप चार्ज कर रहे हो, ध्यान सुनना मैं क्या कह रहा हूं, जैसे वहां क्या होता था, कि हम लोग एक बैटरी से जब एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को चार्ज कर रहे हो तो एक तरफ़ से इलेक्ट्रॉन खींच के दूसरे पे डाल देता था। तो वैसे ही जब इस स्फेरिकल कंडक्टर को भी बैटरी से चार्ज करने जाओगे तो बैटरी का ये प्लस वाला टर्मिनल, ये माइनस वाला टर्मिनल तो एक को आप किससे जोड़ोगे? अंदर वाले स्फेयर से, और एक को किससे जोड़ोगे? बाहर वाले स्फेयर से। इसके इलेक्ट्रॉन को खींच के लाके इस पे डाल देगा, कहानी खत्म है। ये कुछ समझ में आया? तो आप सेल से चार्ज करोगे तो कुछ ऐसे होगा, अदरवाइज़ ऐसे सिर्फ़ पॉजिटिव चार्ज इस पे डाल रहे हो तो इसको निगेटिवली चार्ज करने का तरीका एक है कि आप उसको कहीं अर्थ कर दो। ये बात आपको समझ में आई? तो चार्जिंग कैसे करते हैं उसका प्रोसेस था फॉर्मूला, तो इसको निकालना बहुत आसान है, बस इसकी थोड़ी फिजिक्स आपको समझानी थी, मैंने समझा दिया। तो मुझे लगता है कि अब क्लियर हो गया होगा। कितने लोगों को समझ में आ गया? हाथ उठाओ एक बार कि चार्ज कैसे होता है। ठीक, बढ़िया। अब जल्दी से मुझे बता दो कि मुझे निकालना है पोटेंशियल डिफरेंस। क्या निकालना है? पोटेंशियल डिफरेंस। तो एक का पोटेंशियल निकालो, दूसरे का निकालो, दोनों को ऐड कर लो, जो आएगा पोटेंशियल डिफरेंस होगा, कहानी खत्म है। तो मुझे बताओगे अगर इस पे चार्ज प्लस क्यू है तो बाहर वाले पे चार्ज कितना होगा? माइनस क्यू। दोनों पे चार्ज सेम ही होता है। तो अगर यहाँ पे जो है सो कि इसका अगर मैं पोटेंशियल निकालूं, इसका इसका, तो बताओगे कितना होगा? बोलो। स्फीयर के केस में पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या था? K Q by R, K Q by, है ना? तो पोटेंशियल कितना होगा? के क्यू बाई आर. तो के रहा, चार्ज क्यू ही है, और छोटा वाला रेडियस लोगे तो स्मॉल are लोगे, और उस पर पॉजिटिव चार्ज है तो पोटेंशियल पॉजिटिव रहेगा। अच्छा, इसका पोटेंशियल बताओगे माइनस वाले का? बोलो बोलो, क्या बोला आपने? Very good, minus K Q by small R की कैपिटल आर। हाँ ठीक है, इन दोनों को क्या कर लो, ऐड कर लो, पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ से आ जाएगा। बेसिकली आप घटाओगे भी तो वही रिजल्ट आएगा, ठीक है। चलो, तो अगर आप कुछ कॉमन निकालना चाहते हो तो क्या निकाल सकते हो? के क्यू, यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्या दिख रहा है बताओ, यहाँ पे क्या आएगा? ठीक है, तो अब बताओ मुझे मैं क्या करूं, बोलो बोलो, नहीं बोलोगे सब। अरे सी बराबर क्यू बटा वी, भी निकल गया, कैपेसिटेंस निकालना था ना, तो चार्ज क्यू और पोटेंशियल का एक्सप्रेशन क्या आया? के क्यू बटा, Capital R minus small R बटा capital R into small R, यही है ना? ऊपर भेज दो, चला जाएगा। क्यू से क्यू तो कैंसिल हो जाएगा। और के कितना होता है? One by four pi epsilon naught, four pi epsilon naught को ऊपर भेज दो अच्छा लगेगा। ये capital R into small R को ऊपर भेज दो और बटा में capital R minus small R. ये रहा आपका धारिता, आ गया, कहानी खत्म। आई बात समझ में? हाँ कहीं कहीं आपको ऐसा मिलेगा जो मैं शुरू में ही लेके चल रहा था, फोर पाई एप्सिलॉन not, ठीक है, ए भी मिल जाएगा यहाँ पे, क्या मिल जाएगा? और बटा में बी माइनस ए। तो बताओ क्या दिक्कत है, कोई अंतर है क्या? क्या समझ में आया? कैपिटल आर की जगह कोई भी एक ले लो, हाँ या ना? यहाँ पे बी है तो बी बोलेंगे ना, ये देखो ये इससे पकड़ में आएगा, नीचे वाला से पकड़ में आएगा। कैपिटल आर के जगह पे क्या और स्मॉल are के जगह पे ए, तो बस उस ए और बी रेडियस है, तो यहाँ जो दिखाओगे वही यहाँ पे एक्सप्रेशन में आएगा, तो इसलिए घबराने वाली कोई बात है नहीं। तो ये क्या पढ़ा हमने बताओ? गोलीय संधारित्र की धारिता, capacitance of spherical capacitor, capacitance of spherical capacitor.